नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। उमेश पाल हत्याकांड से जुड़ी हुई अब तक की सबसे बड़ी खबर आपको बता दें, मिट्टी में मिला दिया गया है अतीक का बेटा Asad. Asad और शूटर Ghulam को UPSTF ने एनकाउंटर में ढेर कर दिया है। तो वहीं एक और बड़ी खबर सामने आ रही है, अतीक को सात दिन की पुलिस रिमांड में भेज दिया गया है। बड़ी खबर के साथ, तमाम अपडेट के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, कितना बड़ा फैसला है ये?
देखिए, दो तरह के फैसले हैं दोनों, एक कोर्ट के तरफ से और एक एडमिनिस्ट्रेशन के तरफ से, क्योंकि इसमें शुरू से ही सीएम योगी आदित्यनाथ ने चुनौती दे दी थी कि इन लोगों को जो म-, जिस मकसद से ये कांड किया गया था उस मकसद की सज़ा मिलेगी। अब मकसद की सज़ा दो तरह से मिलेगी, एक तो कोर्ट के हवाले से और दूसरा जो उन्होंने योगी आदित्यनाथ को चैलेंज किया था उस चैलेंज का जवाब भी मिलना है। इसलिए दो तरफा कार्रवाई शुरू से ही हो रही थी, पहले भी इनकाउंटर हुआ इस मामले में और फिर अब जो सबसे मेन जो इस मामले का बड़ा शूटर माना जाता था, जिसको आगे इसीलिए Atiq Ahmed ने किया था कि उत्तर प्रदेश में उसकी दहशत कायम हो, क्योंकि Atiq Ahmed कोई छोटा-मोटा माफिया नहीं है। Atiq Ahmed के पास शूटरों का पूरा का पूरा नेटवर्क है। ऐसे में Atiq Ahmed ने यह क्यों फैसला किया कि उसका बेटा Asad इस शूट आउट में शामिल होगा, इसके पीछे एक बड़ी वजह थी। और शाइस्ता परवीन भी ये बात बोल रही थी कि इस बच्चे को उसमें शामिल नहीं किया जाना चाहिए था। ये कहा गया कि अशरफ ने, जब अतीक का भाई जो है जिसने ये पूरा प्लान किया, तो Atiq Ahmed ने खुद कहा कि Asad को इसमें शामिल करो क्योंकि हमें इसके पीछे का पूरा का पूरा जो मकसद है उसको दिखाना है। अब ये तो इन लोगों को भी पता था कि जिस जगह पर हम हत्या करने जा रहे हैं वहां सीसीटीवी कैमरे लगे हैं, क्योंकि कोई भी बिना रेकी किए हुए इतना बड़ा शूट आउट प्लान नहीं कर सकता। इसके लिए पूरी प्लानिंग होती है, वो कहां जाता है, कहां रहता है, किस रूट से जाता है, कितने बजे जाता है, क्योंकि उमेश पाल को भी गनर मिला हुआ था और इन लोगों ने बम, बंदूक और सारे प्लानिंग के साथ वहां पर गया था। तो इनका मकसद सिर्फ उमेश पाल की हत्या करना नहीं था, बल्कि उमेश पाल के साथ-साथ उत्तर प्रदेश में सीएम योगी आदित्यनाथ को चुनौती देना था कि हम अब भी उसी तरीके से माफिया राज चलाएंगे जैसे पहले चलाते थे और मेरा बेटा इसमें शामिल है, इसलिए जो करना है आप कर लो।
और उसके बाद जो ये चैलेंज की जानकारी जब यूपी पुलिस ने अपने नेटवर्क के माध्यम से योगी आदित्यनाथ को दिया तो उन्होंने खुली छूट दे दी कि इसमें जितने शामिल हैं, नौ लोग जो आरोपी बनाए गए हैं और जो जो शूटर हैं, उन एक भी शूटर को जिंदा नहीं छोड़ना है। और उसी में Asad का नंबर आ गया, गुलाम मोहम्मद का नंबर आ गया। इन लोगों ने जिस तरीके से शूट आउट प्लान किया था, उसके पीछे का मकसद सिर्फ और सिर्फ माफिया राज का भय फैलाना नहीं था, बल्कि इसके पीछे एक पूरा का पूरा पॉलिटिकल नेटवर्क भी था और पॉलिटिकल मकसद भी था कि अभी अगर ये मामला छः महीने तक चलता रहा, जैसा कि Asad को और उसके सहयोगियों को वहां से भगा दिया गया था। दिल्ली में भी ये कुछ समय तक रहा, दिल्ली में और दिल्ली पुलिस और फिर उत्तर प्रदेश की पुलिस के जो इन्वेस्टिगेटिव डिपार्टमेंट है उन लोगों ने ये जानकारी दी थी कि वो भाग रहा है। और इसके पीछे का पूरा का पूरा प्लानिंग यही था कि मर्डर करो और सारे के सारे लोगों को अंडरग्राउंड कर दो, चाहे नेपाल ही क्यों न भेजना पड़े, ताकि अगर धीरे धीरे ये मीडिया में खबरें आती रहेगी, चलती रहेगी, तो 2024 तक उत्तर प्रदेश में ये मामला चलाते रहना है, जिसका बैकअप हमें विपक्षी पार्टी यानी अखिलेश यादव, मायावती की पार्टियों से मिलेगी। ये बार-बार विधानसभा से लेकर सड़क तक ये मामला उठाते रहेंगे कि उत्तर प्रदेश में अब माफियाओं का राज हो गया है, अब लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन खराब हो गया है, जिसके वजह से उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार बनी। क्योंकि लोगों को सबसे ज्यादा सुकून भाजपा की सरकार और योगी को सीएम बनाने से यही है कि उत्तर प्रदेश जो सबसे ज्यादा कुख्यात विख्यात हुआ करता था इस मामले के लिए कि वहां पर अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग माफियाओं का राज चलता है, पुलिस का राज नहीं है, सरकार का राज नहीं है। उस छवि को सुधारने की कोशिश योगी आदित्यनाथ ने की, उसमें कामयाबी हासिल हुई।
लेकिन आज पुलिस ने अपने बयान में ये कहा कि हमने जिंदा पकड़ने की खूब कोशिश की, लेकिन पहले गोली वहां से चलाई गई, Asad और Ghulam ने पहले फायरिंग की और ताबड़तोड़ 40 फायरिंग की खबरें सामने आ रही है कि 40 बार फायरिंग की गई। उसके बाद पुलिस ने फाइनली अतीक के बेटे Asad और Ghulam का एनकाउंटर कर दिया। लेकिन सबसे बड़ी बात कि बताया जा रहा है कि काफी संख्या में हथियार जब्त किए गए हैं।
देखिए, विदेशी हथियार इनके पास है, 47 है इसके पास, विदेशी पिस्टन है, तो ये सारे के सारे हथियार अगर किसी के पास है, इतने खतरनाक हथियार, तो पुलिस के साथ अगर उसकी मुठभेड़ होती है, इनकाउंटर होता है, तो पुलिस पहले क्या करती थी और अब क्या करती है, उसमें अंतर हो गया है। पहले चूंकि इसके ऊपर दबाव होता था कि पुलिस के जवान शहीद हो जाए तो हो जाएं, लेकिन गुंडे को, माफिया को उसको मारा नहीं जा सकता है। ये लोग कम से कम अपने पॉलिटिकल आकाओं के संरक्षण में थे। अब स्थितियां बदल गई है। अब पुलिस को यह बता दिया गया है कि पुलिस का एक जवान को अगर खरोच भी आती है तो सामने वाले को सीधे ऊपर पहुंचा दो, और ये आदेश काफ़ी है पुलिस वालों के हिम्मत और हौसला बढ़ाने के लिए, क्योंकि इनकाउंटर तो हुआ है, फायरिंग हुई है और दोनों तरफ से हुई है। जब वो लोग विदेशी हथियारों से ताबड़तोड़ फायरिंग कर रहे हैं तो पुलिस वाले उनके सामने जाकर आत्महत्या तो करेंगे नहीं, इसीलिए इन लोगों ने भी उसको सामने से फायरिंग की और ये नहीं देखा कि उसके पैर में गोली लगेगी, सीने में गोली लगेगी या हाथों में गोली लगेगी। इसीलिए ये एडमिनिस्ट्रेशन और सरकार का जिस तरीके से कोऑर्डिनेशन चल रहा है उत्तर प्रदेश में और माफियाओं के खिलाफ जो एक एक्शन चल रहा है, उसी का नतीजा ये है। इसीलिए atiq Ahmed और mukhtar ansari जैसे लोग तड़प रहे हैं। atiq Ahmed की हालत तो ये है कि अगर मौका मिले तो जेल में वो आत्महत्या कर ले।
जी, खबर सामने आ रही है कि अतीक चक्कर खा के कोर्ट रूम में ही गिर गया है। पहले जब उसको खबर मिली कि उसके बेटे का एनकाउंटर हो गया तो वो रोने लगा। दूसरी तरफ कोर्ट से झटका मिल गया क्योंकि पुलिस ने चौदह दिन की रिमांड मांगी थी लेकिन सात दिन की रिमांड मिल गई। लेकिन जैसे ही खबर उसको पता चली कि उसका बेटा मार गिराया गया है, उसके बाद वो बेहोश हो गया है।
देखिए, सात दिन के अंदर atiq Ahmed अपने पूरे नेटवर्क के बारे में बताएगा, क्योंकि अभी जो काम चल रहा है उत्तर प्रदेश में वो सिर्फ एक माफिया के खिलाफ नहीं चल रहा है, उसके नेटवर्क के खिलाफ चल रहा है। और atiq Ahmed का नेटवर्क सिर्फ ये छोटे-मोटे शूटर नहीं है, ये शूटर तो पनप जाते हैं, इनको पैसा लेना होता है, पैसा लेके ये, ये शूट आउट करते हैं। लेकिन इसके पीछे सबसे बड़ी भूमिका किसकी होती है? इन लोगों के पैसे को इन्वेस्ट करने वाले लोग, जो रियल एस्टेट कारोबारी हैं, जिन लोगों ने इसके पैसे को अलग-अलग जगहों पर व्हाइट मनी में तब्दील करने के लिए इन्वेस्ट किया है। अब वो तो atiq Ahmed बताएगा। अब सात दिन की रिमांड जो है उसमें atiq Ahmed एक-एक लोगों का नाम बताएगा और इसी डर से अशरफ अतीक के पूरे गैंग और नेटवर्क का सफाया होगा।
सबसे बड़ी बात कि अभी तक इस पूरे केस में चार एनकाउंटर हो चुके हैं, अतीक का बेटा भी मारा गया है, तो क्या माना जाए कि अगला नंबर अतीक का होगा?
अतीक तो इस स्थिति में है कि अगर जेल में इसे छोड़ दिया जाए तो पहले जो अय्याशी की जिंदगी जीता था अब ये आत्महत्या कर ले, क्योंकि इसको लगने लगा है कि अगर हम हैं तो हमारा पूरा परिवार खतरे में है, हम नहीं हैं तो कम से कम पूरा परिवार सुरक्षित हो जाएगा। सरकार है जो दबाव कम कर सकती है, क्योंकि अगर खुद से सेक्रीफाइस करता है तो इन लोगों के लिए थोड़ा सा सॉफ्ट कॉर्नर होगा कि अब इसका मेन हेड जो था वो चला गया।
तो क्या तभी अतीक इस तरह के बयान दे रहे हैं कि मुझे तो मिट्टी में मिला दिया गया, मुझे रगड़ा जा रहा है?
ये बिल्कुल इनको लग रहा है कि अब हमारा तो सब कुछ कारोबार खत्म हो गया। उसने कहा माफियागिरी तो हमारा पहले ही खत्म हो चुका था, अब हमारे परिवार के खिलाफ ये कार्रवाई की जा रही है। लेकिन ये तो सोचने वाली बात है कि atiq Ahmed का परिवार है क्या?
Atiq Ahmed का परिवार, जिसकी पत्नी, बहन, जिसके भाई सबके सब माफिया हैं, मास्टरमाइंड हैं, प्लानिंग करते हैं, बाहर रह के ये पूरा का पूरा नेटवर्क चलाते हैं, उसमें से क्या उसके परिवार के किसी एक सदस्य को भी ये कहा जा सकता है कि वो सामान्य जिंदगी जीने वाला है जिसको परेशान किया जा रहा है? अतीक का पांच-पांच बेटा और पांचों बेटों में से एक को भी ये नहीं कहा जा सकता कि ये सामान्य जिंदगी जी रहा है, ये पढ़ाई लिखाई करके कोई नौकरी कर रहा है, अपना कारोबार कर रहा है। जिसका पूरा का पूरा परिवार चारों तरफ से भाई बहन बेटा भतीजा ये सब के सब माफिया में ही हैं, माफियागिरी में ही हैं। तो इनके पूरे परिवार को खत्म करना भी जरूरी है और इसलिए ये कार्रवाई इसके पूरे परिवार के खिलाफ हो रही है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद जानकारी के लिए। तो अतीक की आंखों के ही सामने उसके परिवार को खत्म किया जा रहा है। आज अतीक को बहुत बड़ा झटका लगा है। पहला झटका कोर्ट की तरफ से लगा। उमेश पाल हत्याकांड के मामले में आज अतीक की प्रयागराज के सीजीएम कोर्ट में पेशी हुई, जहां पे पुलिस की तरफ से चौदह दिन की रिमांड की मांग की गई थी, जिसपे पुलिस को सात दिन की रिमांड मिली है। मतलब इन सात दिनों में अतीक से पूछताछ की जाएगी और हो सकता है कि सीन को रिक्रिएट भी किया जाए। तो वही सबसे बड़ी खबर आज की ये है कि अतीक के बेटे Asad और उमेश पाल हत्याकांड का आरोपी शूटर Ghulam को UPSTF की टीम ने एनकाउंटर में ढेर कर दिया है। ये एनकाउंटर Jhansi में हुआ है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.